दोस्तों मेरे पीसी की स्क्रीन लॉक होने पर कुछ इस तरह से 3D name दिखता है। अगर आप भी अपने laptop या पीसी में कुछ इस तरह से 3D name सेट करना चाहते हैं तो वीडियो को स्किप करके नहीं देखना। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको माउस के राइट बटन पर क्लिक करना है एंड यहाँ पर पर्सनलाइज पर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ एक ऑप्शन मिल जाएगा lock screen, उस पर आपको क्लिक करना है। देन दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस आएगा, आपको नीचे की ओर स्क्रॉल करना है एंड यहाँ पर आपको एक ऑप्शन और मिल जाएगा screen saver सेटिंग का, तो इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरह से पॉपअप पेज ओपन हो जाएगा। फर्स्ट आपको यहाँ पर नन लिखा हुआ दिख जाएगा, इस पर क्लिक करके आपको 3D Text पर सेट कर लेना है। एंड दोस्तों अब आपको सेटिंग में आना है एंड यहाँ पर आपको custom text पर क्लिक करके नेम को एडिट कर लेना है, जो भी नेम आप अपने पीसी की स्क्रीन पर सेट करना चाहते हैं। एंड दोस्तों आप यहाँ पर देखेंगे रोटेशन टाइप, टेक्स्ट की रोटेशन टाइप में आपको देखने को मिल जाएगा स्पिन, सी सॉ, बबल। तो मैं बबल में ही इसको सेट कर देता हूँ। एंड दोस्तों यहाँ पर आपको फॉन्ट भी देखने को मिल जाएंगे, जो भी आप फॉन्ट सेट करना चाहते हो उसको आप ओके पर क्लिक करके ईजिली सेट कर सकते हैं। एंड यहाँ पर भी आपको ओके कर देना है। अब दोस्तों आपको प्रीव्यू में देख लेना है किस तरह से आपका 3D name शो होगा आपके पीसी के डिस्प्ले पर या laptop के डिस्प्ले पर। तो कुछ इस तरह से अभी शो हो रहा है। एंड दोस्तों आपको यहाँ पर एक ऑप्शन और मिल जाएगा डिले का, तो यहाँ पर आप अपनी 3D name को वन मिनट, टू मिनट, थ्री मिनट तक डिले करके रख सकते हैं। मैं इसको वन मिनट ही रहने देता हूँ। लास्ट में दोस्तों आपको अप्लाई पर क्लिक करना है एंड ओके पर क्लिक करके इसको सेट कर देना है एंड बैक आ जाना है। अपने पीसी या laptop की स्क्रीन को वन मिनट तक ऐसे ही छोड़ देना है। तो कुछ इस तरह से नेम शो होने लगेगा। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए टेक केयर।